दोस्तों, अभी आप अपने स्क्रीन पर जो देख पा रहे हैं, ये नया वाला voter id card है और नया वाला voter id card किस प्रकार से है वो आपको दिख ही रहा है, जो कि नया वाला अब आपको क्यूआर कोड के साथ मिलता है और यहाँ पर आपका voter id नंबर यानी इपिक नंबर रहता है। यहाँ पर भी आपको एक छोटा सा फोटो आपका दिख जाएगा। उसके बाद इपिक नंबर यहाँ पर, यहाँ पर भी इपिक नंबर और एक बड़ा सा पासपोर्ट साइज का फोटो यहाँ पर आपका दिख जाता है जो आप अपलोड करते हैं, देते हैं। तो ये voter id card आप मंगा सकते हैं, जो कि रिप्लेस फ्री में होता है। आप इस voter id card को बिल्कुल फ्री में मंगा सकते हैं। हालांकि ये जो voter id card है वो डाउनलोड किया हुआ है और अभी भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि मैंने एक डिटेल में वीडियो बनाकर दे दिया है कि किस तरह से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वीडियो के लिंक के बारे में बात करें तो वो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। और ये वाला वीडियो है जिसमें मैंने आपको डिटेल के साथ बताया है कि आप अपना voter id card नंबर से किस तरह से voter id card को डाउनलोड करेंगे और ये क्यूआर कोड वाला जो है डाउनलोड होता है, ठीक है। यहां पर आप देखेंगे नीचे के साइड में तो यहां पर पूरा डिटेल जब आप डाउनलोड करेंगे तो मेंशन रहता है। लेकिन इस वीडियो में रीप्रिंट के बारे में बताएंगे कि अगर आपका voter id card खराब हो गया है, चोरी हो गया है, गुम हो गया है, तो कैसे आप घर बैठे बिल्कुल फ्री में, मतलब आपको कोई भी इसके लिए पेमेंट नहीं करना है, बिल्कुल फ्री में आप अपना plastic voter id card जो कि आपको मिल जाता है। पहले आपको पेपर वाला मिलता था जिसे आप लेमिनेशन वगैरह करा के रखते थे, लेकिन अब आपको प्लास्टिक में मिलता है, ठीक है, प्लास्टिक में मिलता है जो कि जल्दी खराब नहीं होगा और ना ही आपका टूटने वगैरह का डर रहेगा। तो आइए देखते हैं कि किस तरह से आप अपना नया voter id card फ्री में मंगा सकते हैं। दोस्तों, voter id card को रिप्लेसमेंट करना चाहते हैं, दूसरा मंगाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको voters dot E C I dot G O V dot in पर आना होगा। आपके सुविधा के लिए लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर आपके सामने फॉर्म नजर आते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे फॉर्म 8 में, जिसमें यहाँ पर रिप्लेसमेंट वाला ऑप्शन दिया गया है। तो आप अपने voter id card का रिप्लेसमेंट प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले तो अकाउंट बनाना होता है, जो कि साइन अप पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर दर्ज करेंगे, ईमेल आईडी जो कि ऑप्शनल में है, लेकिन मैं कहता हूं कि आप दर्ज कर दीजिएगा, और उसके बाद कैप्चा दर्ज करेंगे और कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर भेजे जाते हैं, उस ओटीपी को आप फिलअप करेंगे। उसके बाद आपको कुछ बेसिक डिटेल एंटर करना होगा और उसके बाद एक पासवर्ड सेट करना होगा, जो कि पासवर्ड ऊपर कैश, लोअर कैश और स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए और न्यूमेरिक होना चाहिए। तो बढ़िया सा एक पासवर्ड बना लीजिएगा। बनाने के बाद यहाँ पर लॉगिन बटन पर क्लिक करना है। मैं यहाँ पर अकाउंट बना चुका हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर लॉगिन करता हूँ, जो कि यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर देंगे। उसके बाद पासवर्ड दर्ज कर देंगे। पासवर्ड दर्ज करने के बाद यहाँ पर जो कैप्चा आपको नजर आता है वो कैप्चा आप यहाँ पर फिलअप कर देंगे और उसके बाद रिक्वेस्ट ओटीपी बटन पर क्लिक करेंगे। आपके नंबर पर एक ओटीपी प्राप्त होता है, आप यहाँ पर ओटीपी दर्ज कर देते हैं। उसके बाद वेरीफाई एंड लॉगिन पर क्लिक करते हैं। कुछ इस प्रकार से लॉगिन सक्सेसफुल हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर में नाम शो हो गया है, जो कि लॉगिन सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पर नीचे में आपको फॉर्म 8 वाला ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर फिल फॉर्म 8 पर क्लिक करेंगे। अगर रजिस्ट्रेशन करने के वक्त आप अपना voter id नंबर देते हैं, जो ईपिक नंबर होता है वो देते हैं, तो यहाँ पर सेल्फ का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। इस पर आप टिक करेंगे अपने ही voter id card को रिप्लेस करने के लिए, नहीं तो अदर इलेक्ट्रॉल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप जो है अपना ईपिक नंबर जिसका रिप्लेसमेंट मंगाना चाहते हैं उसका EPIC number, voter ID number दर्ज कर देंगे और सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। सबमिट बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर डिटेल आ चुका है। अगर सही है तो ओके पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने चार ऑप्शन मिलते हैं, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है रिप्लेसमेंट वाला ऑप्शन, जो कि थर्ड नंबर ऑप्शन में मिल जाता है। उसके बाद ओके करना है। ओके करने के बाद आपका जो सारा डिटेल है वो इस प्रकार से भर दिए जाते हैं। आपको कुछ डिटेल यहाँ पर फिलअप करने की आवश्यकता नहीं होगा। जस्ट आप नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको जो है रिप्लेसमेंट का रीजन सिलेक्ट करना पड़ेगा। क्या आपका खो गया है? अगर आपका खो जाता है तो उस स्थिति में आपको एफआईआर अपलोड करना होता है। सिंपल से यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद प्लेस का ऑप्शन आता है, इसमें आप प्लेस डाल देंगे और उसके बाद आप नेक्स्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने कैप्चा आता है, जिस कैप्चा को आप यहाँ पर फिलअप कर देंगे और उसके बाद आपको प्रीव्यू एंड सबमिट बटन पर क्लिक करना होता है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार की फॉर्म आ जाता है, जो कि यहाँ पर जो डिटेल फिलअप है वो यहाँ पर बता दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे स्लाइड करते हुए तो आपको यहाँ पर एडिट करने का ऑप्शन आता है और दूसरा सबमिट करने का। तो सिंपल से आप सबमिट पर क्लिक कर देंगे और यस पर क्लिक कर देंगे। यस पर क्लिक करने के बाद आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाता है। इस रेफरेंस नंबर से आप ट्रैक भी कर सकते हो दोस्तों कि यहाँ पर आपका voter id card का क्या स्थिति है। डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पर क्लिक करके इसे आप PDF में डाउनलोड भी कर सकते हो, जो कि आपका एक्नॉलेजमेंट जब डाउनलोड होता है तो कुछ इस प्रकार से बता दिया जाता है। देखिए इसमें कुछ करेक्शन करना नहीं था, सिंपल से यहाँ पर जो है रिप्लेसमेंट के लिए रिक्वेस्ट डालना था तो यहाँ पर डाल दिया गया। इस प्रकार से आप रिक्वेस्ट डाल सकते हो। अब एप्लीकेशन को ट्रैक कैसे कर सकते हो, तो यहाँ पर वापस से आप होम पेज पर आओगे और यहाँ पर ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करोगे। अब यहाँ पर एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आपको दर्ज करना होगा जो आपको मिला है। उसके बाद यहाँ पर स्टेट यानी राज्य का नाम सिलेक्ट करना होगा और सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। आप देखेंगे एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर खोज लिया गया है और अभी के अभी मैंने सबमिट किया, इसलिए करंट स्टेटस में अभी सबमिटेड बता रहा, जो कि 20/5/2024 यहाँ पर डेट भी बता दिया गया है। इस प्रकार से आप रिप्लेसमेंट के लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हो, इसमें कोई पैसे देने की आवश्यकता नहीं होता है। तो दोस्तों आपने इस वीडियो में देखा कि किस तरह से आप अपने voter id card का रिप्लेसमेंट डालते हैं बिल्कुल फ्री में और आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाता है जिसे आप ट्रैकिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप ट्रैक भी कर सकते हैं। देखिए एक बात बता दूं कि ये पंद्रह दिनों के अंदर, मतलब मैक्सिमम जो समय है वो पंद्रह दिन लगना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर आपका वहाँ पर छपेगा, उसके बाद आपके एड्रेस पर भेज दिया जाएगा, तो पंद्रह दिन का समय लगता है। लेकिन इनके पास रिक्वेस्ट ज़्यादा आ जाता है क्योंकि फ्री वाला चीज़ है, हर कोई रिक्वेस्ट कर लेता है। तो रिक्वेस्ट ज़्यादा आने के कारण होता क्या है कि कभी-कभी आपका देर भी लग सकता है। किसी-किसी का तो मैं देखता हूं कि तीस दिन भी लग जाता है लेकिन नहीं आता, ठीक है, महीनों लग जाता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप यही एक तरीका अपना सकते हैं। नहीं तो आप एक और काम कर सकते हैं, अगर इंस्टेंट आपको चाहिए तो आप voter id card को डाउनलोड कर लीजिए इस प्रकार से, और यहां पर इस तरह से आप कट लगाकर उसे आराम से निकलवा सकते हैं, जो कि प्लास्टिक में भी मार्केट से निकलवा सकते हो। तीस से पचास रुपए आपको लगेंगे, तो ये आप कर सकते हो। नहीं तो आप इंतजार करो, जब उनकी तरफ से भेजा जाएगा तो आप ट्रैक करके देखते रहना क्या स्थिति है, और भेजा जाएगा तो आप उसे इस्तेमाल आगे कर पाओगे। वैसे आपका voter id card बना हुआ है, ठीक है, तो आप वोट बिना voter id card के भी गिरा सकते हैं, डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगा, क्योंकि ये आपको एक पर्ची मिल जाता है जिसमें आपका नाम वगैरह सब कुछ मेंशन रहता है, ठीक है। तो वही पर्ची ले जाकर और आप पहचान पत्र जिसमें आप आधार इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी पहचान पत्र इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि आपका ऑलरेडी नाम जो है वोटर लिस्ट में रहता है और वहां से वो वेरीफाई करके आपको वोट डालने की अनुमति दे देती हैं। तो कंप्लीट मैंने जानकारी दे दिया है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।